नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने channel online and offline Gyan में। जैसे कि आप लोगों को मैंने बोला हुआ है कि जहाँ जहाँ पर आईटीआई की रिक्रूटमेंट मुझे दिखाई देगी, आप लोगों के लिए अपडेट उसके बारे में ज़रूर करूँगा। आज की जो अपडेट आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ, कोचिन शिपयार्ड की लेकर आया हूँ। और पहले ही क्लियर कर दूँ, इस नौकरी का फॉर्म फिल करने के लिए मिनिमम तीन साल का एक्सपीरियंस आपके पास होना चाहिए। इसके अलावा यह जो नौकरी है ये कॉन्ट्रैक्ट बेसिस की है और इसका फॉर्म फिल करने के लिए जो जनरल ओबीसी के बच्चे हैं उनको छः सौ रुपये पे करने पड़ेंगे। बाकी एससी एसटी के लिए किसी भी प्रकार का पैसा नहीं है, बाकी की चीज़ें हम नीचे डिस्कस करेंगे। इसका फॉर्म कल से आप लोगों के लिए चालू हो जाएगा, यानी चौदह जुलाई से, और आप लोग इसका फॉर्म फिल करना शुरू कर देंगे। अगर आप चाहोगे तो इसके फॉर्म की वीडियो मेरा जो दूसरा चैनल है गौरव जंक्शन पर आप लोगों को एक्टिवेट होते ही यहाँ पर मिल जाएगी, लेकिन पहले आप लोगों का मुझे सजेशन चाहिए होगा। अब देखो, ऐसी रिक्रूटमेंट लाने का मेरा मकसद यही रहता है क्योंकि आप यकीन नहीं करोगे, बहुत बड़ी संख्या ऐसी है जो एक्सपीरियंस लेके बैठी हुई है, लेकिन उसके बाद उनको जो है कहीं ना कहीं नौकरी की ज़रूरत है। इसी वजह से है कि ऐसी रिक्रूटमेंट पे फोकस करना पड़ता है। इसके अलावा बहुत बड़ी संख्या ऐसी भी है जो कहीं ना कहीं से एक्सपीरियंस बनवा लेती है, लेकिन पहले बता दूं, वैसे एक्सपीरियंस हर जगह पर नहीं चलते हैं, लेकिन उस एक्सपीरियंस को आप ऐसी जगह पर लगाकर फॉर्म फिल कर सकते हैं और सिलेक्शन पा सकते हैं। ये जो नौकरी है कॉन्ट्रैक्ट बेसिस की है, लेकिन जो क्राइटेरिया है वो सरकारी नौकरी की तरह ही रखा हुआ है। पहले रिटर्न, फिर प्रैक्टिकल और फिर आप लोगों का फाइनल सिलेक्शन। यहाँ पर शीट मेटल वर्कर है जिसमें टेंथ प्लस आईटीआई आप लोगों को चाहिए और आईटीआई एनसीवीटी से चाहिए, एससीवीटी नहीं चलेगा। ऑल ओवर इंडिया से आप लोग अप्लाई कर सकते हैं और यहाँ पर आप लोगों को दिख जाएगा। एक चीज़ और, शीट मेटल जो है इसमें फिटर वाले बच्चे भी अप्लाई कर पाएंगे। एक्सपीरियंस आप लोग देख लें किसमें आप लोगों को ज़रूरी है। वेल्डर, आप लोगों को वेल्डर ट्रेड में आईटीआई होना है, मिनिमम तीन साल का एक्सपीरियंस। दो कैटेगरी में पोस्ट को डिवाइड किया हुआ है, एक आप लोगों की फैब्रिकेशन असिस्टेंट ऑन कॉन्ट्रैक्ट और एक आप लोगों की आउटपुट असिस्टेंट्स ऑन कॉन्ट्रैक्ट। ये तीन साल के कॉन्ट्रैक्ट की नौकरी है। इसके बाद डिपार्टमेंट की मर्जी है कि वो आप लोगों का कॉन्ट्रैक्ट बढ़ाए या ना बढ़ाए, लेकिन मैक्सिमम तीन साल तो आप लोगों को देगा ही देगा, बाकी डिपार्टमेंट पे डिपेंड करता है। उसके बाद यहाँ पर फिटर है, फिटर में देख सकते हैं आप लोग तीन साल का एक्सपीरियंस मिनिमम मांगा है। उसके बाद डीजल मैकेनिक है, एमएमवी है, प्लम्बर है, पेंटर है, इलेक्ट्रिशियन है। उसके बाद इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक, इंस्ट्रूमेंट मैकेनिक और शिपराइट वुड, और सब में तीन साल का एक्सपीरियंस पोस्ट क्वालिफिकेशन इन्होंने मांगा है। यानी कि पहले आपने आईटीआई किया और फिर उसके बाद आपने जो भी रिलेवेंट क्वालिफिकेशन है जो मांगी हुई है वो प्राप्त करी, उसके बाद आपने एक्सपीरियंस प्राप्त किया। ऐसा नहीं चलेगा कि पहले आपने एक्सपीरियंस ले लिया फिर आईटीआई किया, वो काम यहाँ पर नहीं करेगा।
कल से इसका फॉर्म चालू हो जाएगा और 28 जुलाई तक आप लोग इसका फॉर्म फिल कर पाएंगे। अगर मैं पोस्ट की बात करूं तो यहाँ पर शीट मेटल के लिए 21, वेल्डर के लिए 34, उसके बाद आउटफिट असिस्टेंट ऑन कॉन्ट्रैक्ट में 88, फिटर के लिए, डीजल मैकेनिक के लिए 19 और बाकी की आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। टोटल आईटीआई की 300 पोस्ट है। अगर ये परमानेंट होती ना तो यकीन कीजिए आईटीआई वाले बच्चों के लिए बहुत अच्छा मौका होता, लेकिन ये कॉन्ट्रैक्ट बेसिस की है, इस वजह से जिनको बहुत ज़्यादा ज़रूरत है नौकरी की वही इसका फॉर्म फिल करें और जिनके पास एक्सपीरियंस है वही फॉर्म फिल करें। हर कोई फॉर्म फिल करके अपना समय यहाँ पर व्यर्थ ना करें। आगे बढ़ते हैं, आगे जो इन्फॉर्मेशन है वो आप लोगों को प्रोवाइड करता हूँ। तीन साल का कॉन्ट्रैक्ट होगा, जैसे कि मैंने आपको बताया। पैसा कितना मिलेगा पैसा भी बता देता हूँ। पहले साल तेईस हज़ार तीन सौ रुपये और ये कंपनसेशन है एक्स्ट्रा आवर्स के। सेकेंड ईयर में चौबीस हज़ार रुपये और थर्ड ईयर में चौबीस हज़ार आठ सौ रुपये आपको पर मंथ दिए जाएंगे। बाकी जो आप एडिशनल वर्क करते हैं घंटे के हिसाब से आप लोगों को इसके अकॉर्डिंग पैसा दिया जाएगा। उसके बाद अगर हम आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पर अपर एज लिमिट तीस साल है मैक्सिमम और जो मिनिमम एज है वो अट्ठारह साल है। एज आप लोगों की 28 जुलाई 2023 के बेसिस पे कैलकुलेट की जा रही है, यानी इस डेट पर आपकी एज जो है 18 से कम नहीं होनी चाहिए और 30 से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। लेकिन यहाँ पर जो है आप लोगों को S C S T O B C है तो जो रिलैक्सेशन मिलता है वो मिलेगा। ओ बी सी को जो रिलैक्सेशन मिलेगा वो यहाँ पर नॉन क्रीमी लेयर को मिलेगा और क्रीमी लेयर को नहीं मिलेगा। आप जानती हैं ओबीसी में दो कैटेगरी होती है, इसके बारे में बता चुका हूँ। अगर मैं बात करूँ यहाँ पर आप लोगों के मेथड ऑफ सिलेक्शन की, फेज़ वन में ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन जिसमें ऑनलाइन टेस्ट होगा तीस मार्क्स का, जिसमें दस नंबर का नॉन टेक्निकल और बीस नंबर का आपका टेक्निकल पार्ट होगा। उसके बाद फेज़ टू आप लोगों का सत्तर मार्क्स का होगा और outfit assistant in various states, इसमें भी सेम क्राइटेरिया इन्होंने रखा हुआ है। बाकी आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ के और चीज़ें आप लोगों को समझाते हैं। ये देखो जिसकी मैं बात कर रहा था, जो आपका टेन नंबर का आपका क्राइटेरिया होगा वो नॉन टेक्निकल होगा और जो ट्वेंटी मार्क्स का होगा वो आपका बेस्ड ऑन डिसिप्लिन होगा, यानी बेस्ड ऑन ट्रेड्स होगा। नेगेटिव मार्किंग किसी भी प्रकार की इसमें नहीं है। और यहाँ पर जो मिनिमम पासिंग मार्क्स का क्राइटेरिया वो आप लोगों के सामने रखा हुआ है। उसके बाद इसका फॉर्म कल से आप लोगों के लिए चालू हो जाएगा, जैसे कि मैंने आपको बताया। आगे बढ़ते हैं, आगे फ़ीस का क्राइटेरिया भी आप लोगों को मैं दिखा देता हूँ। फ़ीस यहाँ पर छः सौ रुपये आप लोगों की लगनी है, जो नॉन रिफंडेबल होगी। जो यहाँ पर एस सी एस टी है उनके लिए किसी भी प्रकार का पैसा नहीं लगना है, तो वो तो फॉर्म को आसानी से फिल कर सकते हैं। बाकी जो जिनकी फ़ीस लग रही है वो एक बार सोच लेना कि आप लोगों को यहाँ पर जाके एग्ज़ाम देना है या नहीं देना।
केरला साइड पे इसका एग्ज़ाम होगा और आप लोगों के लिए वहीं पे जाके सारा क्राइटेरिया आप लोगों को फुलफ़िल करना पड़ेगा। सो आप लोग देख सकते हैं। देखो कोचिन शिपयार्ड मैंने पहले भी बताया, अगर ये परमानेंट नौकरी निकालता निकालता भी है परमानेंट, ऐसा नहीं है, लेकिन बहुत ही कम पोस्ट वहाँ पे रखता है। अब ये सारे डिपार्टमेंट जो इस तरीके का खेल खेल रहे हैं कि इनको कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे नौकर मिल जाए और ये उनसे काम करा के फिर दोबारा से यही सिलसिला स्टार्ट करें, ताकि उनको जो पीएफ और जो अदर चीज़ें हैं बड़ी मात्रा में देने पड़ती है ग्रेचुटी टाइप, वो ठीक तरीके से देने ना पड़े। तो ये एक तरीके का इनका खेल है। बाकी देखते हैं फ्यूचर में अगर ये इन चीज़ों को सुधारते हैं तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो ऐसे डिपार्टमेंट से आईटीआई वाले बच्चों को कन्नी काटने चाहिए ताकि इस तरीके की हरकत ये डिपार्टमेंट ना करे। अब आईटीआई वाले बच्चों को नौकरी की ज़रूरत होती है, वो ऐसे डिपार्टमेंट में जाके नौकरी करते हैं, इसी वजह से ये इस तरीके की वैकेंसीज निकालते हैं, वरना ये जो है परमानेंट वैकेंसी निकालें अगर आईटीआई वाले बच्चे ऐसे डिपार्टमेंट्स में अप्लाई ना करें तो। लेकिन जब नौकरी की ज़रूरत है तो बच्चे को करना पड़ता है और वहाँ पर जाकर इस तरीके की नौकरी करने पड़ती है। ये आप लोग जानते हैं। एक चीज़ मैं और बता दूँ, आप लोग ECIL के बारे में जानते हैं। ECIL पहले कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे ना हो के परमानेंट नौकरी निकालता था, लेकिन जब उन्हें पता लगा कि संख्या ज़्यादा है आईटीआई वाले बच्चों की और नौकरी के लिए बच्चे बेचैन हैं, इस वजह से वो कॉन्ट्रैक्ट बेसिस की नौकरियां निकालने लग गया। अब इसी तरीके की हरकत और भी डिपार्टमेंट कर रहे हैं और ऑर्डिनेंस फैक्ट्री का भी हाल आप लोगों को पता है प्राइवेटाइजेशन की वजह से। और बाकी देखते हैं अगर ये लोग इस तरीके की हरकत करना बंद कर देंगे तो आईटीआई वाले बच्चे बड़ी मात्रा में इसके फॉर्म फिल करेंगे, वो भी परमानेंट बेसिस पे। बाकी मैं ऑफिशियल साइट पे इसकी चीज़ एक बार आप लोगों को दिखा देता हूँ। इसका लिंक मैं आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, सो that जो बच्चे इसके लिए अप्लाई करना चाहते हैं वो अप्लाई कर सकें। Notification आप लोगों के सामने है, कल से इसका फॉर्म चालू हो जाएगा। ये खुद बोल रहे हैं चौदह जुलाई से फॉर्म एक्टिवेट हो जाएगा। मेरी साइड से इसमें इतनी ही जानकारी थी। मैंने जो जानकारी दी है आशा करता हूँ आप इससे संतुष्ट होंगे। कोई क्वेश्चन है तो आप लोग पूछ लेंगे। एस सी वी टी इसमें एलिजिबल नहीं है, ये चीज़ और मुझे आप लोगों को बतानी थी। धन्यवाद। वह अंत में जाते जाते इसकी जो पोस्टिंग है वो चेन्नई साइड पे, केरला साइड पे ही आप लोगों की होगी। बाकी डिपार्टमेंट में डिपेंड करता है, जो इनकी यूनिट है वहाँ पर भी आप लोगों को पोस्टिंग दे सकता है। ऐसा Notification में नहीं लिखा कि पोस्टिंग वहीं पे होगी, बाकी इन पे डिपेंड करता है कि इनका प्रोजेक्ट कहाँ पर चल रहा है। धन्यवाद।